किसान भाइयों, नमस्कार। मैं राजू राम राठौड़, जोधपुर, राजस्थान से। आज आपको मैं मेरे एक मित्र, सामाजिक मित्र सरवन सिंह राठौड़ से परिचय करवाऊँगा। इन्होंने अपने फार्म पर बाड़मेर ज़िले में 2000 अनार लगा रखी है। इनसे पूरा परिचय भी लेंगे। कुछ जानकारी इनके फार्म पर जो मुझे अच्छी लगी, आप सभी के साथ साझा कर रहा हूँ। कृष्ण चंद्रा जी का धन्यवाद प्रकट करते हैं हम सभी भारत के किसान और राजस्थान के किसान। अक्सर रेगिस्तान की मिट्टी में रहने वाले खेतीहर किसान, ब्रह्मास्त्र ऐसा तैयार किया कृष्ण चंद्रा जी ने कि यहाँ तो कुछ काया ही बदल गई। जब यहाँ भ्रमण पे मैं आया तो मुझे ऐसा महसूस हुआ कि लोग कहते हैं यहाँ पहले समंदर था, कुछ नहीं होता था और रेगिस्तान में कुछ नहीं होता, पर यहाँ तो ऐसे ऐसे परिणाम देखने को मिले। यहाँ इस फार्म के लिए, अनार के लिए और दूसरी सहफसली के लिए यहाँ 2000 लीटर का मिट्टी के अंदर प्लास्टिक का पाल डालकर वेस्ट डीकम्पोजर कम गुड़ में तैयार कर रहे हैं। और इन्होंने जो सिस्टम लगाया बहुत बेहतर लगाया है। इसको मल्टीप्लाई करने के लिए आदमी की ज़रूरत कम, मशीन से काम ज़्यादा। यहाँ जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, लोहे की पाइप के नीचे एक पाइप लटक रही है। यहाँ से चल के यहाँ एक टुल्लू पंप, जो कूलर की मोटर होती है, इसके अंदर इस कोने में डाली गई है, लेकिन वापस वेस्ट डीकम्पोजर यहाँ आके गिर रहा है। ये धीरे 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 इसके अंदर हवा के साथ मिश्रण होकर वेस्ट डीकम्पोजर घुल रहा है, बन रहा है, यानी कि इसको एयर बराबर रूप में मिल रहा है। रंग अच्छा है, खुशबू अच्छी है, उत्पाद अच्छा है। और इसी डिक्की के सहारे कुछ पौधे लगे हैं। देखिए यहाँ नाली है, पाँव में जो रख रहा हूँ पाँव अंदर धंसते जा रहा है, यानी कि जैसे कि मलमल के गद्दे पे खड़े हो ऐसे महसूस हो रहा है। बेहतर परिणाम इनसे अपन जानेंगे भी कि इन्होंने वास्तव में क्या-क्या परिणाम वेस्ट डीकम्पोजर से लिए। कुछ मैं आपको तरीका बताऊं, इन्होंने जो उत्पाद काम में लिया वेस्ट डीकम्पोजर का, शायद यहाँ केंचुए ने घर कर रखा है, मुझे ऐसा प्रतीत हुआ, क्योंकि ऐसी मिट्टी केंचुए के सिवाय कोई नहीं निकाल सकता। अब मैं इनके डिक्की के सहारे, यहाँ डिक्की बनी है 2000 लीटर की, इसी के किनारे एकदम हरे पत्तों का बैंगन के पौधे दिखा रहा हूँ। एकदम नेचुरल, एकदम परफेक्ट पैरेट कलर इसके अंदर वेस्ट डीकम्पोजर का इस्तेमाल किया गया। पत्तियों की चौड़ाई और पत्तियों का साफपन देखिए, एकदम क्लियर। पत्तियों का इसके अंदर उलट कर भी देखें तो कोई भी तरह का रोग नहीं दिख रहा है। इसके अंदर फोटोसिंथेसिस की क्रिया अच्छी होती है, यानी कि सूरज के प्रकाश के साथ प्रकाश संश्लेषण की क्रिया अच्छी होती है। अब पौधे की स्थिति दिखाता हूँ, एक छोटा सा पौधा है, इसके किनारे लगे पौधे के ऊपर देखिए, आप गिनते जाना, बैंगन कितने हैं, फूल कितने हैं, पत्तों की चमक कैसी है। छोटा बैंगन है लेकिन अंदर छांव में होते हुए भी कितना अच्छा चमक रहा है। नीचे और लगे हुए हैं। एक छोटे से पौधे के ऊपर इतने असंख्य बैंगन दिखना, ये कमाल वेस्ट डिकम्पोजर का है। यहाँ बहुत सारे बैंगन देखिए, वाह जी वाह, गुच्छे में तीन तीन बैंगन एक साथ, गुच्छे में बैंगन एक एक नहीं तीन तीन। इस पौधे के ऊपर भी बहुत अच्छी फुटान है, बहुत अच्छी फुलवारी है और बैंगन की चमक यहाँ खुली दिखेगी। ये बैंगन का नेचुरली रंग प्राकृतिक रूप से वेस्ट डिकम्पोजर के द्वारा बैंगन के ऊपर फुलवारी भी अच्छी है, मंजर भी अच्छी है और फल भी बहुत अच्छे हैं। किसी भी पौधे के ऊपर देखिए 10 से 12 बैंगन लगे हुए आपको दिखेंगे। बहुत अच्छे बैंगन हैं। और यहाँ अब चलते हैं सरवण भाई के पास कि इन्होंने इस बगीचे को अच्छा रूप देने के लिए कब से वेस्ट डिकम्पोजर उपयोग कर रहे हैं और क्या परिणाम है। और आप काम में रहते हुए, अपना पर्सनल काम में रहते हुए फार्म पर जो मजदूर लोग हैं उनके साथ अपना समय जब यहाँ आते हैं तो बिताते हैं। और यहाँ इन्होंने जो उत्पाद बनाए हैं इनसे ही जानेंगे अपन क्या-क्या उत्पाद बनाए हैं। यहाँ सरवण भाई के फार्म पर कुछ उत्पाद की जानकारी इनसे ही लेंगे। यहाँ मदर कल्चर के अलावा, डिक्की के अलावा कुछ और उत्पाद बनाए हैं। ये डिग्गी है, फिर से दिखाता हूँ। यहाँ ड्रिप इरिगेशन, खेत में ड्रिप को पानी यानी कि बागवानी पौधों को, अनार को पानी देने के लिए यहाँ इन्होंने सेटअप लगा रखा है छोटा। इस बैरल के अंदर मदर कल्चर है, यहाँ बहुत सारे बैरल हैं। बदलता राजस्थान बदलता युवा वेस्ट डिकम्पोजर कृष्ण चंद्रा जी के ब्रह्मास्त्र को उपयोग करता। यहाँ अब श्रवण भाई कुछ आपको बता रहे हैं। इससे पहले मैं थोड़ा परिचय दिलवा दूं कि कैसे परिचय हुआ हम दोनों सामाजिक मित्रों के साथ। जी नमस्कार, क्या नाम है आपका?
नमस्कार। सरवण सिंह सर।
सरवण सिंह जी, आप पहले थोड़ा अपना परिचय पूरा दें ताकि लोग आपको जान सके कि आप जैविक खेती करते हैं।
मैं मैं सर राजस्थान में बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट में पचपदरा तहसील से बुढ़ीवाड़ा गांव से हूँ, जहाँ मेरे 2000 अनार के पौधे लगे हुए हैं, जिसमें पिछले साल से मैं वेस्ट डिकम्पोजर आधारित ही पौधे की सारी प्रक्रिया कर रहा हूँ और केमिकल बहुत यूज़ कम कर रहा हूँ।
आज आपने इतने सारे उत्पाद अपने फार्म पर बनाए और आपका सहयोग कर रहे हैं दो मित्र जो आपके फार्म की देखरेख कर रहे हैं।
हमारे साथ एक तो गन्ना राम जी जो हमारे अजीज मित्र जो हमारे फार्म पे देख रेख कर रहे हैं और सारा काम संभाल रहे हैं, सहयोगी है और हमारे छावड़ा राम जी, ये दोनों हमारे सहयोगी है जो काम देखते हैं हमारे।
यहाँ इन बैरलों के अंदर इन दो साथियों ने बहुत ही अच्छी पहल की। जैविक खेती करने में नए हैं, लेकिन YouTube के मार्फत श्रवण भाई इनको हर बार यहाँ आके कुछ बताते हैं। यहाँ जो उत्पाद बने हैं इनसे थोड़ा जान लेते हैं। पहले बैरल के अंदर श्रवण जी आप बताइए क्या बनाया है आपने?
सर इसमें वेस्ट डिकम्पोज के साथ बकरी एड़ी डाली हुई है।
इसके अंदर आपने वेस्ट डिकम्पोजर के साथ बकरी की लेंडी डाली है, यानी कि एनपीके की पूर्ति का स्रोत आपने यहाँ बनाया है।
लेंडी की लेडी डाली हुई बिल्कुल।
इसके अंदर क्या बनाया है?
सर इसके अंदर वेस्ट डिकम्पोज 200 लीटर में डीपी सात किलो सात किलो नीम खल और पाँच किलो एमओपी डाल के 200 लीटर ड्रम को आठ से दस दिन रखते हैं सर हम।
हम्म। यानी कि जो आप पहले रसायन पूरा इस्तेमाल किया करते थे उसकी जगह आधा करके वेस्ट डिकम्पोजर के साथ आधा रसायन इस्तेमाल कर रहे हैं। बहुत अच्छी बात है, यानी कि आपका आधा रसायन छूट गया। मैं आपसे एक सवाल और करता हूं, अगर आप रसायन का आपके 2000 पौधों में खर्च करते, एक फ्लोरिंग यानी कि एक हार्वेस्टिंग तक का इथरेल लगाने के बाद पूरी एक फसल लेने तक का कितना खर्चा हो जाता था 2000 पौधे में अगर केमिकल करते तो?
सर 2000 पौधों में मैं केमिकल करता हूँ तो मेरा कम करीब चार लाख का खर्चा आ जाता है केमिकल में।
और इथरेल मारने के बाद ये थोड़ा सा रासायनिक उपयोग करने के बाद वेस्ट डिकम्पोजर का सहारा लेने के बाद कितना खर्चा बचा?
सर मेरा अनुमानित डेढ़ से दो लाख रुपए इसमें बच रहे हैं उसमें।
यानी कि आपकी शुरुआत की जो खर्चा होता था वो बचत हो रही है, डेढ़ से दो लाख रुपए बचत हो रही है।
बिल्कुल सर। दो लाख रुपए बचत बचत हो रही है।
किसान साथियों, वेस्ट डिकम्पोजर आप सभी बागवानी करने वालों को यही सीख दे रहा है कि मुझे अपनाइए, वेस्ट डिकम्पोजर अपनाइए, यही आपको एकमात्र साधन है रसायन मुक्त करने का। और मैं आपको दिखा दूं, श्रवण भाई के हाथ में एक पत्थर लिए खड़े हैं जो घर के अंदर टाइल्स बिछाई जाती है। इन्होंने वीडियो के माध्यम से, जो मैंने पहले एक वीडियो डाला था पत्थरों का, उसमें इन्होंने वही पत्थर डाले और ये जो घर के अंदर संगमरमर का जो टाइल्स डाला जाता है वही पत्थर है। अब देखिए ये खुरेद रहे हैं जो कि खुरदुरा हो गया है दोनों साइड से, यानी कि इनका खुद का नाखून भी घिस रहा है। चिकना पत्थर जो घर में टाइल्स बिछाई जाती है, कैसा महसूस कर रहे हैं श्रवण भाई, ये पत्थर कैसा है, घिस गया?
बिल्कुल सर, पत्थर से जूस निकल रहा है, पत्थर की जो परतें हट रही है, मतलब वेस्ट डिकम्पोज का कमाल है सर।
वेस्ट डिकम्पोजर का कमाल है।
जी सर।
आप आपके पौधों में क्या परिवर्तन देख रहे हैं? कुछ आपको महसूस हो रहा है कि वास्तव में ये कमाल कर रहा है वेस्ट डिकम्पोजर?
बिल्कुल सर, ये जो हम खाद माटी और पहले केमिकल जो पौधों के दोनों साइड डालते थे, जो भरते हैं हम एक बार हार्वेस्टिंग के बाद में, जिसमें इथरेल से पहले, तो उसमें सर क्या होता था, दूसरे साल भी हम उसमें खाद डालने जाते या कोई केमिकल डीपी जो भी डालते थे, नीम खल, वो वैसा का वैसा हमको मिलता था।
और जिसमें दूसरी बार डालने जाते थे वो वैसा का वैसा मिलता था, उसका टेकअप पौधा उठा नहीं पाता था। इस बार हम ये देख रहे हैं उसको सारा मतलब खाद वगैरह जो भी पौधे की डालते हैं अपना, वो सारा का सारा पौधा बिखर रहा है, खाद अपनी जगह बिखर रहा है, पौधा उठा रहा है, उसका फ्रूट में दिख रहा है, कम केमिकल कम खाद में भी उसके ऊपर रिजल्ट निकल रहा है।
एक सवाल और, वेस्ट डीकम्पोजर उपयोग करने से जो रसायन में उत्पाद मिलता था, क्या वेस्ट डीकम्पोजर के उपयोग करने से उत्पादन में कोई बढ़ोतरी हुई?
जी सर। जी सर, बढ़ोतरी तो हुई नहीं हुई, कमी कुछ नहीं हुई सर, कमी कुछ नहीं हुई सर।
कमी कुछ नहीं हुई, क्योंकि आपने जो पहले पूर्ण रूप से रसायन था वो आधा किया, यानी कि आपकी ज़मीन में जो रियल कार्बन नहीं था वो अब बढ़ने लग गया।
क्योंकि हाँ सर।
जी किसान साथियों, पहली बार आपने सरवण भाई ने वेस्ट डीकम्पोजर उपयोग किया पिछले एक साल से। हाँ, खर्चा इनका जरूर बचा, ये फायदे की बात इनके लिए रही। और यहाँ बहुत सारे उत्पाद बनाए हैं।
आ, मैं सर किशन चंद्रा जी का बहुत दिल से अब बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और साथ में हमारे साथ खड़े हमारे बिलाड़ा से राजस्थान से जी मित्र राजू राम जी राठौड़ साहब को भी धन्यवाद देता हूँ, जिन्होंने समय समय पर हमको मार्गदर्शन दिया और उसी के बदौलत हम आज साथ में खड़े हैं और इन उत्पादों के साथ में खड़े हैं। और मैं सभी किसानों से यही अनुरोध करूंगा कि आप रसायन को छोड़ के अपने इस वेस्ट डिकम्पोज के साथ उत्पाद बनावें, जिसमें राजू राम जी अपने राजस्थान में सहयोग के लिए हर समय तैयार रहते हैं और अपने इस खर्चीले केमिकल को दूर करें और अपने धरती माता को बचाएं और रसायन मुक्त करें।
किसान साथियों, आपने सुने एक युवा साथी के नवाचार के विचार। हर कोई चाहता है रसायन से मुक्ति, अब ब्रह्मास्त्र आपके हाथ में है। अब आने वाले समय में हम कुछ और नया करेंगे, आपके लिए नए उत्पाद की जानकारी आपके लिए देंगे। और अब होगा कायाकल्प हर किसान की खेत का, मिट्टी का, फसल का। अगले वीडियो में और नई जानकारी देंगे। धन्यवाद।